लोकसभा चुनाव के घोषणा के साथ ही NDA में सीट बंटवारा भी हो चुका है, लेकिन अब सीट बंटवारे के साथ ही NDA में भयंकर टूट की खबरें सामने आ रही है। आपको बता दें कि चिराग पासवान को ज्यादा तवज्जो मिलने से नाराज चल रहे चाचा Pashupati Paras अब काफी गुस्से में नजर आ रहे हैं और उन्होंने पाला बदलने का मन बना लिया है। इसी के साथ Pashupati Paras के साथ Upendra Kushwaha की भी नाराजगी अब जगजाहिर हो चुकी है। बता दें कि Upendra Kushwaha को NDA में एक सीट मिली है, वो सीट है काराकाट, जिसको लेकर के Upendra Kushwaha खुश नजर नहीं आ रहे हैं और अब Upendra Kushwaha ने भी पाला बदलने का मन बना लिया है। Upendra Kushwaha के नाराजगी की खबर को हवा तब मिली जब कल NDA में सीट शेयरिंग को लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा था। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जेडीयू की तरफ से भी उनके नेता मौजूद थे, चिराग पासवान की पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मौजूद थे, BJP के भी नेता मौजूद थे, उनके साथ ही हम के भी पार्टी से लोग मौजूद थे। लेकिन इसी बीच Upendra Kushwaha की पार्टी से कोई भी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा होता हुआ दिखाई नहीं दिया, जिसके बाद सीटों के ऐलान में Upendra Kushwaha को एक सीट मिली और इसी के बाद से कयासों का बाजार गर्म हो गया कि Upendra Kushwaha नाराज है और पाला बदल सकते हैं। और अब सूत्रों के हवाले से ये जानकारी सामने आ रही है कि Upendra Kushwaha अब अगले 24 घंटे में कोई भी निर्णय ले सकते हैं। Upendra Kushwaha और NDA से नाराज चल रहे Pashupati Paras दोनों ही तेजस्वी का साथ देते हुए नजर आ सकते हैं। आपको बता दें कि Pashupati Paras और चिराग पासवान के बीच में हाजीपुर सीट को लेकर के लड़ाई छिड़ी हुई थी, जिसको लेकर के काफी दिनों से ये चर्चा थी कि आखिर ये सीट किसके खाते में जाएगी। लेकिन जैसे ही सीटों का बंटवारा हुआ, सब कुछ साफ हो गया। NDA में Pashupati Paras को कहीं भी तरजीह नहीं दी गई। चिराग पासवान अपने चाचा पर भारी पड़ते हुए दिखाई दिए। बता दें कि चिराग पासवान को जहां NDA में 5 सीटें मिली, तो वहीं इसी के साथ हाजीपुर सीट भी चिराग पासवान के झोली में आ गई। इसी के साथ Pashupati Paras की पार्टी और उनके सांसद होने का दावा भी पूरी तरीके से खत्म हो गया और अब Pashupati Paras NDA से नाराज चल रहे हैं। कहा जा रहा है कि Pashupati Paras भी अब जल्द ही बड़ा फैसला ले सकते हैं और Pashupati Paras भी तेजस्वी यादव का साथ देते हुए नजर आ सकते हैं। ऐसे में अगले 24 घंटे बेहद महत्वपूर्ण है। देखना होगा कि नाराज पारस और Kushwaha क्या खेल करते हैं, क्या तेजस्वी का साथ देंगे या फिर NDA पारस और Kushwaha को मनाने की कोशिश करती है। आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bihar Tak.